नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल ExamVio में। तो दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं junior draftsman post code 789 का जो एग्ज़ाम हुआ था आपका 16 दिसंबर 2020 को। तो जो इसका जीके पोर्शन था आज हम उसको डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है आपका, Himachal day is celebrated every year on. तो इसमें आपसे पूछा है कि जो हिमाचल दिवस कब मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है आपका 15 अप्रैल को। तो सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, population density of Himachal Pradesh as per census 2011 is. तो 2011 की जो जनगणना हुई थी उसके आधार पर जो हमारी जनसंख्या घनत्व क्या है आपका 123। तो ए इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, largest river of Himachal Pradesh volume wise, जो आपका आयतन के अनुसार जो सबसे बड़ी जो रिवर है हिमाचल की वो कौन सी आपकी? डी चेनाब रिवर। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which district of Himachal Pradesh has lowest percent of S T population. तो जो शेड्यूल्ड ट्राइब की लोएस्ट पॉपुलेशन किस डिस्ट्रिक्ट में है हिमाचल में लोएस्ट, वो है आपकी ऊना में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Deo Tibba mountain peak is located in which district of Himachal Pradesh. तो दोस्तों जो दियो टिब्बा जो पर्वत है वही कहाँ पे आपका? कुल्लू में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका सी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, Sangla valley is located in which district of Himachal Pradesh. तो दोस्तों जो सांगला वैली है ये है आपकी किन्नौर में, और इसको बोला जाता है दोस्तों most beautiful valley of Himachal Pradesh. ठीक है, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Suketi fossil park is located in which district of Himachal Pradesh. तो सुकेती जो फॉसिल पार्क है जीवाश्म उद्यान, ये कहाँ पे आपका? सिरमौर में। तो ये इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Shimla town was founded by. तो जो शिमला का टाउन था, नगर था, वो किसने आपका संस्थापक कौन थे उसके? मेजर कैनेडी। तो ए इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आप। तो क्वेश्चन है आपका, which rural commence Shivratri fair in Mandi. तो जो मंडी का जो शिवरात्रि मेला लगता है उसको किसने शुरू किया था? तो दोस्तों 1526 एडी में किसने शुरू किया था इसको? अजबर सेन ने। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the only hill princely state which oppose the British rule during the first war of independence. तो जो आपका फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी, तो हिमाचल की आ, ऐसी कौन सी प्रिंसली स्टेट थी जिन्होंने ब्रिटिशों का साथ नहीं दिया था? तो वो एक ही थी आपकी, वो कौन थी? बुशहर। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, तो सही आंसर हो जाएगा आपका ए।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, Khauli hydro electric project is built on which river in Himachal Pradesh? तो जो खावली हाइड्रो इलेक्ट्रिक जो प्रोजेक्ट है ये आपका मंडी में, और मंडी से कौन सी रिवर बहती है आपकी? ब्यास रिवर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका डी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, Nirath in Himachal Pradesh is famous for a temple dedicated to which of the following? तो आपको पता ही होगा कि जो नीरथ कहाँ है? शिमला में। शिमला में जो रामपुर है वहाँ पे है नीरथ। तो यहाँ पे है फेमस सन टेम्पल, सूर्य का जो मंदिर है। तो डी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, Tibetan Institute of Performing Arts is located at which place in Himachal Pradesh? तो जो तिब्बतन इंस्टीट्यूट ऑफ परफॉर्मिंग जो आर्ट्स है ये कहाँ पे है आपका? मैकलॉडगंज धर्मशाला में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका डी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये आपका Namagan is a folk dance of people of which district of Himachal Pradesh? तो नामागन जो ये डांस होता है कहाँ होता है आपका? किन्नौर में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Naina Devi fair is celebrated in which district of Himachal Pradesh? तो दोस्तों जो नैना देवी फेयर कहाँ लगता है आपका? बिलासपुर में, अगस्त के महीने में, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, डिफेंस रिसर्च अल्ट्रावायलेट सैनिटाइज़र जिसको बोलते हैं ध्रुव्स was recently developed by which organisation? तो जो आपका ये किसने डेवलप किया है? डीआरडीओ ने। तो डीआरडीओ आपका defence and research and development organisation. तो जो डीआरडीओ ये कब बना था आपका? 1958 में। और एक इंपॉर्टेंट इससे क्वेश्चन कई बार पूछ लेते हैं कि जो इसका जो आइडियल वर्ड क्या है, तो वो है दोस्तों वलस्य मूलम विज्ञानम। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, as per the recent data released by the registrar general of India in its S R S bulletin, which state has the worst infant mortality rate in the country? तो जो एस आर एस ने भी जो डाटा निकाला है उसके बेस पे जो शिशु मृत्यु दर होती है सबसे ज़्यादा कहाँ पे है आपकी? मध्य प्रदेश में। तो इसका सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, recently discovered H R six eight one nine is. तो हाल ही में जो खोजा गया ये H R six eight one nine ये क्या एक ब्लैक होल है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका बी। तो अगला क्वेश्चन है आपका, A Ramachandran who recently passed away was associated with which profession? तो जो ए रामचंद्रन जो भी हाल ही में जिनकी जो मृत्यु हुई थी, तो कौन सी फील्ड से रिलेटिव है ये? ये एक साइंटिस्ट थे, वैज्ञानिक। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका सी।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अक्षय ऊर्जल Akshaya Urja portal recently launched by which ministry? तो जो अक्षय ऊर्जा पोर्टल है ये आपका लॉन्च किया है ministry of new and renewable energy. तो इसका बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका। तो नेक्स्ट दोस्तों रीजनिंग का क्वेश्चन है, तो आप स्क्रीन को पॉज करके इनको सॉल्व कर कर सकते हैं, तो तभी आपको फ़ायदा है दोस्तों। अगर आप इनको स्क्रीन पॉज करके सॉल्व करोगे, अगर मैं मैं आपको आंसर तो बता दूंगा, पर आपने खुद इनको सॉल्व करके देखना है कि भाई इसका आंसर कैसे आ रहा है, ठीक है। तो जो फोर्टी फाइव है तो इसका जो आंसर है दोस्तों वो है डी फोर। तो नेक्स्ट है आपका, ये भी रीजनिंग का क्वेश्चन है, तो इसमें पूछा है कि जो इनमें से डिफरेंट कौन सा है, तो डिफरेंट कौन सा होगा दोस्तों, फिफ्टीन। क्यों? क्योंकि ये क्या है एक ऑड नंबर और बाकी सारे हैं प्राइम नंबर, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन है आपका, अगला भी रीजनिंग का क्वेश्चन है दोस्तों, तो इसको आप खुद सॉल्व करके देखना। तो इसका जो सही आंसर आएगा आपका बी टी ए, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी आपका रीजनिंग का क्वेश्चन है। तो दोस्तों जो इसका आंसर होगा वो होगा आपका ए डॉटर। तो नेक्स्ट रीजनिंग का क्वेश्चन है दोस्तों, और तो जो इसका सही आंसर है वो है आपका B G six five E. तो दोस्तों ये सारे रीजनिंग के क्वेश्चन अगर आप खुद सॉल्व करोगे तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा, ठीक है। तो हम देखते हैं अब GK का क्वेश्चन। तो GK का क्वेश्चन है आपका, which of the following is not a Indus valley site. तो इनमें से कौन सी इंडस वैली की साइट नहीं है? तो इसका सही आंसर है आपका बी पुरी। तो अगला क्वेश्चन है, Ashoka belongs to which dynasty. जो जो अशोका उनका संबंध किस डायनेस्टी से था, किस वंश से था? काफ़ी इजी क्वेश्चन था। तो अशोका आपके मौर्य वंश से संबंधित थे, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। How was the who was the founder of Naqshbandi Sufi order. तो यहाँ पूछा है कि जो नक्शबंदी जो सूफी ऑर्डर है इसके जो फाउंडर थे वो कौन थे? तो इसके फाउंडर थे आपके ख्वाजा पीर मोहम्मद। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका सी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, Indian National Congress was founded in which year. तो जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी ये कब आपकी खोजी गई थी? तो ये आपके अठारह सौ पचासी में। किसके द्वारा? ए ओ ह्यूम के द्वारा। और जो इसका पहला जो अधिवेशन हुआ था वो हुआ था मुंबई में, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इसकी अध्यक्षता की थी आपकी डब्ल्यू सी बैनर्जी ने। तो ये सारी चीज़ें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें इस रिलेटिव। तो अगला क्वेश्चन है आपका, Bardoli Satyagraha 1928 was led by. तो जो बारदोली सत्याग्रह है इसकी जो नेतृत्व किसने किया था आपका? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। तो इसका ए सी सॉरी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो अगला क्वेश्चन है आपका, which of the following is the second largest planet of our solar system. तो जो हमारा जो सोलर सिस्टम है उसका सेकंड लार्जेस्ट कौन सा है? सबसे लार्जेस्ट जो है वो है आपका जुपिटर, बृहस्पति। और उसके बाद जो आता है वो आता है आपका सैटर्न, शनि, ठीक है। तो ए इसका बिल्कुल सही हो जाएगा।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका which of the following is a green house gas. तो इनमें से कौन सी ग्रीन हाउस गैस है आपकी? Carbon dioxide, methane, chlorofluorocarbons. तो ये सारी ग्रीन हाउस गैसेज हैं। डी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका boundary line between Germany and Poland is. तो दोस्तों अभी पीछे हमने एक दो दिन पहले कोई पेपर डिस्कस किया था तो उसमें भी वो क्वेश्चन पूछा गया था। तो उसमें इसका जो आंसर बताया था उसमें बताया था ऑर्डरनीज लाइन, और जो इसमें आंसर बताया आंसर की में वो बताया हिडन्सबर्ग लाइन। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये क्वेश्चन थोड़ा सा इनकरेक्ट है, क्योंकि जो ऑर्डरनीज और हिडन्सबर्ग लाइन है ये दोनों ही जर्मनी और पोलैंड को अलग करती हैं। तो मेरे हिसाब से ये क्वेश्चन थोड़ा सा गलत दिया है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, which is the longest river of peninsular India. तो जो आपका प्रायद्वीप भारत की सबसे बड़ी नदी है आपकी गोदावरी। तो ए इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है which is a cereal crop. तो ऐसे क्वेश्चन भी दो से तीन पेपर में पूछे जा चुके हैं कि कौन सी धान्य फसल है। धान्य फसल है आपकी यहाँ पे मक्का। तो ए इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है Fazil Ali commission was constituted by the government in which year. तो जो आपका फाजिल अली कमीशन जो बना था ये बना था उन्नीस सौ तिरपन में। काय से रिलेटिव है? जो राज्यों का जो गठन किया गया था उससे रिलेटिव था फाजिल अली कमीशन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, election commission of India is an. तो इलेक्शन कमीशन क्या है? एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। जो हमारे संविधान का जो आर्टिकल है तीन सौ चौबीस उसमें हमारे जो इलेक्शन कमीशन उसकी व्याख्या की गई है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, high court जजेस आर अपॉइंटेड बाय. तो जो हाई कोर्ट उच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश उनकी नियुक्ति कौन करता है? तो ये करते हैं हमारे देश के राष्ट्रपति। तो ए इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, क्रिसिल इज़ एन. तो दोस्तों क्रिसिल जो होती है तो इसकी फुल फॉर्म होती है आपकी credit rating information services of India limited. तो जो ये बनी थी आपकी, बनी थी नाइनटीन एट्टी सेवन में। तो ये क्या होगी आपकी क्रेडिट रेटिंग एजेंसी। तो से इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, back view mirror is in vehicle is. तो जो आपके वाहनों में जो जिससे आपका पीछे दिखता है तो वो कौन सा व्यू उसमें मिरर लगा होता है आपका? कॉन्वेक्स मिरर, जो उत्तल लेंस सी, इसका सही आंसर हो जाएगा। तो अगला क्वेश्चन है आपका, producer gas is composed of. तो जो आपकी उत्पादक गैस काय से बनी होती है? तो ये बनी होती है आपकी कार्बन मोनोऑक्साइड एंड नाइट्रोजन से। तो इसका सही आंसर आपका ए हो जाएगा। तो अगला क्वेश्चन है आपका, काला अजर इज़ कॉज्ड बाय. तो जो काला अजर कैसे होता है आपका?
प्रोटोजोआ से। तो इसका डी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो नेक्स्ट आपके रीजनिंग के क्वेश्चन है। तो इसमें पूछा है आपसे सिनोनिम ऑफ एमनेस्टी इज़. तो एमनेस्टी होता है आ, इसका मतलब होता है आपका माफ़ी मंगाना, क्षमा करना। तो इसका जो सिनोनिम है वो है आपका पार्डन। तो इसका डी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है I take interest in film making. तो इसका डी बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका meaning of the idiom to have an easy time of it. तो इस जो ईडियम है इसका मतलब होता है to live in quiet and comfort. तो डी इसका सही आंसर हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका करेक्टली स्पेल्ड वर्ड इज़. तो जो इनमें से करेक्टली जो स्पेल्ड है वो कौन सा है आपका? ए कॉन्फिडेंशियली। तो नेक्स्ट हिंदी के क्वेश्चन है दोस्तों। तो फर्स्ट क्वेश्चन है आपका तरुण का विलोम शब्द है। तो जो तरुण है इसका विलोम शब्द है आपका वृद्ध। तो सी इसका सही आंसर हो जाएगा। तो सेकंड क्वेश्चन है आपका प्रसिद्ध में उपसर्ग है। तो प्रसिद्ध में क्या उपसर्ग है? प्र प्लस सिद्ध। तो उपसर्ग होती है जो शब्द से पहले लगती है। तो इसमें लगी आपकी प्र, तो आंसर हो जाएगा आपका ए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, दिन का विशेषण है। तो जो दिन है, दिन का विशेषण है आपका दैनिक। तो बी इसका सही आंसर हो जाएगा। तो लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, रात दिन में समास है। तो जो रात दिन है इसमें कौन सा समास है आपका? द्वंद्व समास। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। अगर वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो एक छोटा सा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बाय बाय, टेक केयर।